तो आने वाला है Jio का एक सबसे सस्ता चार हजार रुपे का स्मार्टफोन जिसमें होने वाला है मैसिब बैटरी चीह सरमेज का 64 MP का क्वार्ड क्यामरा बसकर भाई कितना जूट बोलोगे ऐसा मैं नहीं कहा रहा हूँ ऐसा बहुत सारे यूट्यूबर्स कहा रहे हैं जो बस क 4000 के अंदर होगा 4000-3000 में आपको देखने को मिल सकता है Jio इस पर काम कर रहा है 4G के साथ में आएगा जो आपको एक स्मार्टफोन होने वाला है Android-based phone होगा 4-5000 की अंदर तो आज आज बात करें वाले कि क्या आपको इस फोन में देखने को मिल सकता है प्रैक्टिकली बात करें करेंगे क्योंकि 4000-5000 में आपको ज्यादा स्पेसिफिक्शन देना तो पॉसिबल नहीं होगा एक बेसिक स्मार्टफोन होने वाला है बेसिक स्मार्टफोन होगा जो 4G स्मार्टफोन साथ में Android-run करेंगा उसके उपर क्योंकि आपको पता है Jio का कॉंटक्ट कितना है आगे बात करेंगे तो चलो फिर शुरू करें देखो जियो प्लान कर रहा है एक नया फोन लॉंच करने का वह भी चार से 5000 की अंदर बहुत सारा लिक्स और रूमर्स आई है बहुत सारी न्यूस आया है कि जियो अपना काम बे स्टार्ट कर चुका है एवन आपको पता होगा कि Jio का पार्टनर्शिप किसके किसके साथ है नहीं पता Google, Facebook, Qualcomm यह सब बड़ी बड़ी वही कंपनी है जिसका आप स्मार्टफोन यूज करते हैं मतलब Google का Android यूज करते हैं आप Facebook फोन में चलता है WhatsApp Facebook जो Facebook कंपनी का हो गया और बात करें Qualcomm जिसका Snapdragon का processor है मतलब Jio के हाथ में पू जियो ने अपना planning स्टार्ट भी कर दिया है तो जियो बहुत सारे Indian companies को approach कर रहा है कि एक नया phone बनाने में मदद करें मतलब 200 million smartphones जियो का टार्गेट है बनाने का मतलब 20 कडूर स्मार्टफोन जियो लॉंच करेगा और इसको फिर सेल करेगा मतलब Jio का बहुती next level का planning है तो ज जियो का एक जो phone आएगा ससता phone होगा यह आपको ही पता है चार से 5000 में तो आपको ही पता है कि क्या आश्यमें मिल सकता है maximum to maximum आपको इसमें HD प्लेस्वलर डिस्प्ले होगा IPS डिस्प्ले के साथ में आएगा Full HD प्लेस्प्लेश इसपे पॉसिबल नहीं है चार से 5000 के अंदर यह आपको भी पता है, camera को उपर बात करें तो हो सकता है, double camera हो जाए, single camera हो जाए, क्योंकि 4 से 5000 में ज्यादा अच्छा चीज़ देना possible नहीं होता है, practical ही बात करें, fake वीडियो देखना है, तो YouTube में बहुत सारी available है, लेकिन truth और practically बात करें, तो बहुत ही कम available होगा, यह आपको ऐसा कुछ भी नहीं कि इसमें आप gaming बहुत ही दमदार कर पाऊगे, initially 4 से 5000 के phone में आप क्या कर पाऊगे, यह आपको यह पता है, तो YouTube में आपको बहुत सारी वीडियो देखने को में जाएंगे, जो वीडियो क्लेम करते हैं कि इसमें होने वाला है 48 MP का quad camera, 64 MP का quad camera, 6000 image camera से battery बड़ा display, लेकिन आपको लगता है, practically हो सही होगा, तो उनसा भी वीडियो सो comment डिजेबल रहता है, likes और dislike आप देख नहीं पाते हो, public को बहुत ही जादा mislead किया जा रहा है, लेकिन हाँ, definitely 4 से 5000 में Jio का एक नया phone आएगा, 4G phone आएगा, जो एक budget phone होने वाला है, जो सबसे स 4G smartphone होगा, जो Jio launch करेगा, तो देखो, Jio अगर कुछ नया चीज़ launch करता है, तो definitely उसके साथ अच्छे अच्छे plans भी लाएगा, attractive offers लाएगा, ताकि बहुत ही लोग, बहुत सारी लोग उसके smartphone को purchase करें, हो सकता है Jio एक नया skim निकाल देगे, 6 महीना का आपको free internet मिल जाए, एक साल का free internet मिल जाए, ऐसा भी कुछ हो सकता है, तो stay tuned रहना future updates के लिए चानल को subscribe कर लेना, और bell icon को भी click कर देना, क्योंकि Jio का अगर कुछ update आता है, तो इस चलम में आपको latest मिल जाएगा, और क्या, बात कता है इस phone के launching date के उपर कि कब तक आपको ये phone इंडिया में देख जियो के तरफ ते, जियो के smartphone होगा, जो बहुत ही अच्छी बात है, तो देसंबर तक आपको ये phone इंडिया में देखने को मिल सकता है, जो बहुत ही अच्छी बात होगी, तो कुछ महीने बचे वे हैं, तो देखते हैं क्या Jio करता है, अलग सा वह तो बात की बात होगी, ल लेकिन 64 MP और बड़ा बड़ा चीज़े इसमें पॉसिबल नहीं है, आप समझ गए होगे, तो वीडियो पसंद आया, लाइक करना, चानल, सब्सक्राइब करना, और कोई भी आपका कोई ही हो, डाउट्स हो, कॉमेंट करके जरूब उतना, जो मनयार कॉमेंट करो, आपकी मर करते हैं आपने ऐसे किसी नेक्स वीडियो में, थेंक्स वो चेंग, हाइफाइ!